पहाड़ियों के बीच बसे एक अनोखे गांव में हूट नाम का एक बुद्धिमान बूढ़ा उल्लू रहता था। हूट अपनी बुद्धिमान सलाह और जीवन के रहस्यों में गहरी अंतर्दृष्टि के लिए दूर-दूर तक जाने जाते थे। एक दिन जब गांव वार्षिक फसल उत्सव की तैयारियों में व्यस्त था, Sunny नाम का एक युवा गौरैया परेशान दिल से हूट के पास आया। Sunny हमेशा से ही फसल के मौसम के रंग-बिरंगे उत्सवों से रोमांचित रहे हैं, लेकिन इस साल उन्होंने खुद को चिंतित और अनिश्चित महसूस किया। उसे डर था कि उत्सव के चरमोत्कर्ष को चिह्नित करने वाले भव्य नृत्य प्रदर्शन के दौरान वह अन्य पक्षियों के साथ तालमेल नहीं बिठा पाएगा। Sunny की परेशानी को भांपते हुए हूट ने उसे एक आरामदायक मुस्कान दी और अपनी युवावस्था की एक कहानी साझा की। उन्होंने बताया कि कैसे उन्हें भी एक बार दूसरों की अपेक्षाओं से अभिभूत महसूस हुआ था, लेकिन उन्होंने सीखा था कि सच्ची खुशी किसी की अद्वितीय प्रतिभा और क्षमताओं को अपनाने से मिलती है। हूट के ज्ञान के शब्दों से प्रेरित होकर Sunny ने डांस रिहर्सल को नए आत्मविश्वास और खुशी के साथ करने का फैसला किया। प्रत्येक सुंदर हरकत के साथ उन्होंने अपनी चिंताओं को दूर होने दिया। इसके बजाय उन्होंने संगीत और अपने दिल की लय पर ध्यान केंद्रित किया। त्योहार की रात जब ग्रामीण भरपूर फसल का जश्न मनाने के लिए एकत्र हुए, तो Sunny एक नए उद्देश्य की भावना के साथ मंच पर आए। अपने पंखों की हर फड़फड़ाहट और अपनी पूंछ की हर घुमाव से उसने हवा को जादू और आश्चर्य से भर दिया, जिसने देखने वाले सभी लोगों के दिलों पर कब्जा कर लिया। जैसे ही संगीत के अंतिम स्वर रात में फीके पड़ गए, Sunny को एहसास हुआ कि उन्होंने न केवल नृत्य में अपना स्थान पा लिया है, बल्कि आत्मविश्वास और आंतरिक शांति की एक नई भावना भी खोज ली है।